टीवी serial imlie की कहानी के आज रात के एपिसोड में आप देखेंगे कि Aditya imlie की मांग में सिंदूर भरता है, जिसे छूकर imlie बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाती है। Aditya कहता है कि ये तुम्हारा हक है जो मैं हमेशा से नज़रअंदाज कर रहा था, लेकिन अब और नहीं। Aditya कहेगा imlie से कि तुम्हें किसी के नाम की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जब भी तुम्हें किसी का सपोर्ट चाहिए तो तुम हमेशा ध्यान रखना, हम तुम्हारे लिए खड़े हैं। Aditya imlie से कहता है कि तुम्हें कुछ कहना नहीं है। imlie कहती है कि मैं Malini दीदी को दुख नहीं दे सकती। Aditya कहता है कि हर किसी को इस सच के बारे में पता तो चलना है, इस सिंदूर का सच सबके सामने आकर ही रहेगा। हाँ, आज नहीं तो किसी और दिन। उधर दूसरी तरफ Malini को अपनी सिंदूर की डिब्बी नहीं मिलेगी, वो उसे ढूंढ रही होगी इधर उधर और ढूंढते ढूंढते वो वहीं पर पहुंच जाएगी जहां पर imlie Aditya बात कर रहे होंगे। imlie कहती है कि हाँ, हो सकता है कि मैं एक शादीशुदा औरत की तरह पूरी ज़िंदगी ना रह पाऊँ। Aditya कहता है imlie से कि तुम्हें पता है कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ, लेकिन फिर भी तुम मुझे अपनाने से इनकार करती हो, लेकिन मैं जब ये जान चुका हूँ कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ, मैं Malini के साथ नहीं रह सकता। मैं नहीं चाहता कि मैं तुम्हें फोर्स करूँ imlie, लेकिन जिस तरीके से हम रह रहे हैं वो Malini के साथ करना भी गलत है। imlie बिना कुछ बोले घूंघट ओढ़कर वहाँ से चली जाती है। उधर सत्यकाम सबको मिठाई खिलाता है। imlie को पढ़ाने वाले टीचर को भी कहता है कि आपने imlie को पढ़ाई में बहुत मदद करी है, इसलिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। टीचर कहता है कि नहीं नहीं, imlie तो बहुत ही होशियार बच्ची है। मीठी यहाँ पर प्रकाश से कहती है कि आप imlie के ससुराल में फ़ोन मिलाइए, हम बात करेंगे। प्रकाश सोचता है कि अगर मीठी को वहाँ का सच पता चल गया तो वो काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड हो जाएगी। imlie यहाँ पर सोचती है कि मैं जल्द से जल्द ये सिंदूर मिटा देती हूँ, लेकिन तभी वो Malini से टकरा जाती है। Malini, राधा, अपर्णा imlie से पूछते हैं कि तुमने सिंदूर क्यों लगाया है? Aditya ये सवाल सुनकर शॉक्ड हो जाता है। उधर प्रकाश कॉल नहीं करता। मीठी कहती है कि तुम फ़ोन क्यों नहीं मिला रहे हो? प्रकाश कहता है कि मुझे ना नंबर नहीं याद है। मीठी कहती है सत्यकाम से कि जब से प्रकाश लौट कर आया है दिल्ली से, वो कुछ अलग-अलग बर्ताव नहीं कर रहा है। उधर imlie सबसे झूठ बोलती है और कहती है कि कुछ नहीं, हम तो सीता मैया की आशीर्वाद ले रहे थे और गलती से वो सिंदूर हमारी मांग में भर गया। Malini कहती है imlie से कि तुम्हें पहले बताना चाहिए था अगर तुम्हें मेरे सिंदूर दानी चाहिए थी तो। जहाँ पर imlie कहती है कि ये अब एक काम करो कि तुम अपने पास ही रखो imlie, इसे मुझे नहीं चाहिए। Aditya बहुत ज़्यादा फील करता है कि imlie को उसकी वजह से झूठ बोल कर के ये बात को छुपाना पड़ा। उधर सारे गांव वाले मीठी को मुबारकबाद देते हैं और कहते हैं कि मीठी, तुम्हारी लड़की imlie बहुत ही ज़्यादा होशियार है, बहुत ही इंटेलिजेंट है। और मीठी जिसे सुनकर बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाती है और सोचती है कि कैसे जब मैं प्रेग्नेंट थी, imlie मेरे पेट में थी, सब उसको बुरा बोलते थे। सत्यकाम उसे कंसोल करता है और कहता है कि नहीं, imlie ने आज खुद को और तुम्हारे प्यार को प्रूफ कर दिया। imlie यहाँ पर मीठी और सत्यकाम को सेलिब्रेट करने के लिए फ़ोन करने ही वाली होती है। वो सोचती है कि नहीं नहीं, वो लोग अभी मेरा फ़ोन नहीं उठाएंगे, वो ज़रूर जश्न मना रहे होंगे गाँव में। Aditya imlie को टीज करता है और कहता है कि हाँ हाँ तुम्हें तो अपनी जीत माइक पर अनाउंस करनी चाहिए कि तुम अब तो वहाँ वीआईपी हो गई ना। imlie भी यहाँ पर Aditya को टीज करती है और Malini इन दोनों की फाइट को देख कर के बहुत ही क्यूट बताती है। तभी त्रिपाठी कहते हैं कि हाँ imlie की इस जीत में Aditya ने भी बहुत ज़्यादा सहयोग दिया है। देव यहाँ imlie से कहता है कि तो तुम कौन से कॉलेज जाना चाहती हो, कहाँ एडमिशन लेना चाहती हो। देव Malini का कॉलेज सजेस्ट करता है और कहता है कि Malini का कॉलेज टॉप टेन कॉलेजेस में आता है। Malini कहती है कि नहीं, Aditya नहीं चाहते imlie का एडमिशन वहाँ हो। Aditya कहता है कि हाँ, imlie को कॉम्प्रोमाइज़ करने की ज़रूरत नहीं है, वो टॉप कॉलेज में एडमिशन लेगी। और imlie यहाँ पर आर्ग्यूमेंट को रोकती है और कहती है कि एक सेकेंड, हमें Malini दीदी के कॉलेज में एडमिशन लेना है। देव कहता है कि ठीक है, तो मैं कॉलेज जाकर पहले दिन तुम्हारे साथ जाऊंगा और मैं वहाँ सब अरेंजमेंट कर दूंगा। इधर imlie मीठी को पोस्ट ऑफिस में कॉल करती है। मीठी कहती है कि मीठी, मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा मिस करती हूँ और मुझे तुम पर बहुत गर्व है imlie। imlie भी अपनी खुशी अपनी माँ के साथ शेयर करती है और कहती है कि मैं अभी आपको अपने ससुराल वालों से बात नहीं करवा सकती, वो सब बिजी हैं। देव उसकी बात सुन लेता है और वो ये भी सुन लेता है कि कैसे वो सत्यकाम को बहुत ही ज़्यादा प्रेस करती है, उसकी तारीफ़ करती है उसकी ज़िंदगी में उसे सपोर्ट करने के लिए। और imlie कहती है कि मेरे अपने पापा तो नहीं हैं लेकिन हमारे दद्दा हैं सत्यकाम। जिसे सुनकर देव बहुत ज़्यादा हर्ट हो जाता है। वो सोचता है कि बाप के होते हुए imlie को दूसरे इंसान पर ज़्यादा भरोसा है। यही हो जाएगा आज रात के एपिसोड का एंड।